नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का एक बार फिर हमारी यूट्यूब चैनल बीरोबोको में दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ गलित विशय से जुड़े हुए कुछ महातपूर चिन्हों के बारे में जिनका ग्यान आपको जरूर होना चाहिए सबसे पहले हम बात कर रहे हैं एक चिन्ह की जिसका नाम है जोड जिसका साइन कुछ इस तरह से होता है इसके बाद अगला चिन्ह है घटाव घटाव का जो शाइन होता है वो कुछ इस तरह से होता है इसके बाद अगला चिन है गोणा का जिसका चिन कुछ इस तरह का होता है और इसके बाद अगला चिन है भाग जिसका चिन कुछ इस तरह से होता है तो ये तो है इसके बेशिक चिन है जोड घटाव गोणा भाग लेकिन इसके अलावा भी मैं आपको कुछ और भी महत्पूर् रहा हूं जो कि आपके लिए जानना बहुती जादा जरूरी है आगे अगर बात करें तो इसके बाद जो शबसे जरूरी चिन है वो है प्रतिशत जिसका चिन कुछ इस तरह होता है और इसके बाद अपने कारण और कारण का explanation देने के लिए कुछ चिनों का यूज होता है जिसे हम चूकी जो की दो बिंदी और कुछ इस तरह से बनता है और एक निशान होता है इसलिए का जिसमें एक बिंदी ऊपर होती है दो बिंदी नीचे होती है तिर्भुच को दर्शाने के लिए एक तिर्भुच के तरह का ही ए और भी कई चिन होते हैं, जैसे ओम, ओम पित्रोध का मात्रक होता है, जिसका चिन ने कुछ इस तरह से बनाया जाता है, इसके लावा अनन्त है, अनन्त एक ऐसी चीज होती है, जहां पर पहुंचा नहीं जा सकता, जहां पर आप पहुंच चुके हो, वो चीज आपके लिए अ अनन्त नहीं है अनन्त का बिंदू और आगे चला जाएगा इसके बहुत इंपॉर्टन निशान होता है जिसको हम पाई के नाम से जानते हैं जिसकी वैल्यू हमेशा हम लोग 22 बटे साथ कंसीडर करते हैं अगर कभी भी आपको बुला जाएगा पाई की वैल्यू क्या है तो के अलाबा ओर भी महात्पूर्ष शाइन है जिसको एक शाइन है जिसमेशे ओमेगा एक बहुत ही महात्पूर्ष Sóyaन है जो कि है ओमेगा ओमेगा जब हम लोग शमर्श शंखया पढ़ते हैं तो वहां पर हमें ओमेगा शाइन का यूज करने को मिलता है इसके बाद यदि हम कोण बगेरा पड़ते हैं तो वहाँ पर अंस जैसे 18 डिगरी लिखना है तो ऐसे एक बंदी रखनी पड़ेगी इसके अलावा जब हम रेखा गड़ित की बात करेंगे तो वहाँ पर हमें अत्धिक एक शाइन यूज करना पड़ेगा जिसको बोलते हैं लंब लंब का शाइन इस तरह से होता है कि जिसे हमें दो रेखाओं को लंब दिखाना है एक होरिजेंटल है यानि एक छैतेज रेखा है और एक वर्टिकल रेखा है यानि कि लंब रेखा है तो कुछ इस तरह से लंब का शाइन बनता है कोण को दिखाने के लिए ठीटा इस तरह का एक निशान बनाया जाता है और आप चाहें तो कोण को दिखाने के लिए ठीटा या फिर कोण को दिखाने के लिए आप phi का इस्तामाल भी कर सकते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी इसके लाबा आफ मैं और भी आपके लिए कुछ महत पूर्ण रखे हो हूं जैसे एक बीटा है बीटा को भी आप area की तरह आफि इस्तामाल कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है बराबर के निशान से तो आप भली भाती परचित होंगे सिमें कोई दोराए नहीं है लेकिन एक इस पे एक और निशान होता है, जिस जो की होता है कि बराबर नहीं है बराबर नहीं है जिसको not equal to भी बोल देते हैं, जिसका निशान कुछ इस तरह से होता है इसके अलावे एक निशान होता है वर्ग मूल का, वर्ग मूल जहांपर दो दो के पेर बनते हैं और आता एक ही बाहर है, इसका निशान कुछ इस तरह होता है, जैसे दो गोने, दो लिखा हुआ है तो इसका वर्ग मूल का आंसर केवल दो ही आएगा इसके अलावा प्रश्नवाचक है इससे आप भली भाती परचित होंगे इसके अलावा एक निशान यहाँ पर आप अलफा देख शकते हो अलफा जो की इस तरह से बनता है इसे भी आप कौण की तरह यूज कर शकते हो यदि आपको दो रेखाएं समानतर दिखानी है तो आपक बिलकुल एक जैसी है जैसे दो तिर्बुज हैं बिलकुल अगर एक जैसे हैं तो हम उनको कुछ इस तरह का निशान लगा के लिख सकते हैं तिर्बुजों के जो भी नाम होंगे वो नाम लिखे जाएंगे यानि शमरूप का निशान कुछ इस तरह का होता है इसके बाद अ एक बड़ा भाई है जिसका नाम है शमानुपात, समानुपात का निशान में हम चार बिंदी कुछ इस तरह से क्या करते हैं प्रियोग में लाते हैं, इसके लावा एक और निशान है जो और है, ठीक है, और इसके बाद एक निशान आप फैक्टोरियल देख रहे हो, जब फैक्टोरियल बगेर आपका जो निशान है, कुछ इस तरह से बनता है या बहुत सारे लोग कुछ इसको इस तरह से भी बनाते हैं, आप जैसे यदि कोई आपसे बोल देगा फैक्टूरियल तीन की वैल्यू बताए तो फैक्टूरियल तीन की वैल्यू निकालने के लिए आपको एक एक घटाते हुए बढ़ते चले जाना होता है तीन गुणे दो एक मतलब की तीन दूनी छेश का अंसर हो जाएगा फैक्टूरियल है फैक्टूरियल के निशान को एफ से परदर्शित कर देते हैं एड दरेट है दर है और खुछ इस तरह का निशान जैशा की के लिए प्रयोग में लेके आते हैं और एक लास्ट है जिसका मतलब होता प्रति की यदि जैसे मैंने बूला कि वो एक सिकेंड में यानि पर सिकेंड में एक किलोमीटर की डिस्टेंस को क्या कर लेता है कवर कर लेता है कुछ इस तरह के लिए इस तरह का प्रति का निशान प्रयोग में लाते हैं तो दोस्तों ये थे आज के हमारे कुछ मैथ के गड़ित के महत्पूर्ण चिन है गड़ित पढ़ने में जिनका बहुत ही जादा प्रयोग होता है हमें उम्मीद है आपको यह जानकारी पशंद आई होगी तो हमारे चैनल को सिस्क्राइब करें क्योंकि हम ऐसी ही बहुत ही ब